नमस्कार, बोले भारत पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है अभिषेक तिवारी। उत्तर प्रदेश से एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। योगी आदित्यनाथ कहां से चुनाव लड़ेंगे, इस ये सवाल सबसे ज्यादा मीडिया के माध्यम से भ्रमण कर रहा था, लेकिन सब लोग जानना भी चाहते थे कि आखिरकार योगी आदित्यनाथ जो अभी अपने पांच सालों का कार्यकाल पूरा कर चुके हैं, कहां से चुनाव लड़ेंगे। इसको लेकर खबरें यह आ रही थी कि योगी आदित्यनाथ अयोध्या से चुनाव लड़ सकते हैं, अपनी नई पारी का आगाज कर सकते हैं, लेकिन इस पर अब पूर्ण विराम लग गया है। दरअसल योगी आदित्यनाथ के लिए गोरखपुर से ही चुनाव लड़ने का निर्देश शीर्ष आलाकमान के तरफ से आया है। जहां बिल्कुल योगी आदित्यनाथ अयोध्या से चुनाव लड़ेंगे, वहीं केशव प्रसाद मौर्य अपने परंपरागत सीट सिराथू पर बने रहेंगे। सिराथू पर पांच, पांचवें चरण में चुनाव होना है। आपको बता दें कि बीजेपी मुख्यालय में अभी यह प्रेस कॉन्फ्रेंस लगातार जारी है और चुनाव के को लेकर के पहले चरण और दूसरे चरण में उम्मीदवारों का ऐलान किया जा रहा है। आपको बताते चले कि योगी आदित्यनाथ गोरखपुर शहर से और केशव प्रसाद मौर्य सिराथू से उम्मीदवार होंगे। पहले कहा जा रहा था कि योगी आदित्यनाथ अयोध्या से चुनाव लड़ सकते हैं, लेकिन ऐन समय पर पार्टी ने उन्हें गोरखपुर से उम्मीदवार बनाया है। बुरड़ा से उमेश मलिक को उम्मीदवार बनाया गया है, वहीं मुजफ्फरनगर से कपिल देव अग्रवाल को बनाया गया है। सरधाना से संगीत सोम ही होंगे उम्मीदवार, वहीं हस्तिनापुर से दिनेश खटीक जी उम्मीदवार होंगे। मेरठ कैंट से अमित अग्रवाल, मेरठ साउथ से सुमेंद्र तोमर और नोएडा से राजनाथ सिंह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के पुत्र चुनावी मैदान में आपको ताल ठोकते हुए नजर आएंगे। आपको बताते चलें कि नोएडा से पंकज सिंह को जिम्मेदारी दी गई है, उम्मीदवार बनाया गया है। यूपी प्रभारी धर्मेंद्र प्रधान और महासचिव अरुण सिंह प्रेस कॉन्फ्रेंस में अभी मौजूद हैं और लगातार पहले चरण के लिए संतावन और दूसरे चरण के लिए 48 विधानसभा क्षेत्रों के उम्मीदवारों की सूची बता रहे हैं। लगातार एक एक नाम का खुलासा हो रहा है, आखिरकार कौन कहां से चुनाव लड़ेगा। सबसे बड़ी खबर के साथ योगी आदित्यनाथ अब अयोध्या से नहीं बल्कि गोरखपुर शहर से चुनाव लड़ने जा रहे हैं। चुनावी मैदान में उतरेंगे, नई पारी का आगाज करेंगे। नई पारी का आगाज इसलिए कि योगी आदित्यनाथ पहले एम बतौर एमएलसी सीएम पद पर विराजमान हुए थे, लेकिन अब वो खुद चुनावी मैदान में होंगे। जनता का विश्वास कितना योगी आदित्यनाथ जीत पाने में सक्षम हो पाते हैं वो भी हम आपको बताएंगे। हर एक छोटी बड़ी खबर लेकर आप तक आते रहेंगे। फिलहाल अभी लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है। जैसे ही प्रेस कॉन्फ्रेंस संपन्न हो जाएगी फिर हम आपको बताएंगे कि कौन कहां से चुनाव लड़ने का, किसके लिए क्या ऐलान किया गया है। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर एक खबर सबसे पहले हम आप तक पहुंचा पाने में सक्षम हो सकें। नमस्कार।